Hello everyone, welcome back to my kitchen. मेरा किचन में आज बनेंगे न्यूट्रलाइट Choco Spread, जो बनाना बहुत ही आसान है। हम लोग मार्केट से लेके तो खाते हैं, जैसे केक डेकोरेशन में यूज़ करते हैं, ब्रेड में डाल के खाते हैं, लेकिन हम लोग घर में बनाएंगे बहुत ही आसानी से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करें। इसको बनाने के लिए मैंने पीनट्स, ग्राउंड नट्स जिसको कहते हैं, उसको लिया। इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। आप देखिए मीडियम टू लो फ्लेम में इसको ग्राइंड रोस्ट करना है, नहीं तो इसका काला चेंज हो जाएंगे। अब देखिए जैसे चटकना शुरू हो जाएंगे तो हमारा पीनट्स रोस्ट हो गया, आप समझ लीजिए। उसी टाइम में गैस का फ्लेम ऑफ करके इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसका बाद मैंने क्या किया, छिलका उतारने के लिए ईजीएस्ट मेथड मुझे ये लगा, आपको कोई ईजीएस्ट मेथड मालूम है तो आप कर सकते हैं। इसको मैंने एक कॉटन बैग के अंदर डाल के इसको मुंह को थोड़ा सा रबर बैंड का मदद से क्लोज़ करके और इसको थोड़ा सा दोनों हाथों से रैप करेंगे। रैप करने के बहुत ही जल्दी छिलका उतर जाते हैं और किचन गंदा भी नहीं होती है। तो आप देखिए कितना अच्छा से इसको छिलका उतारने का एक मुझे ये प्रोसेस अच्छा लगता है, इसलिए मैंने दिखाया। आपको कोई प्रोसेस अच्छा लगे तो आप कीजिए। तो आप देखिए इसका अभी रबर बैंड को निकाल के देखती हूँ कितना अच्छा से इसको छिलका निकाल गई है। देखिए, हाँ, अभी इसको छिलका अलग करने के लिए छान लेना है। तो छन्नी का मदद से मैंने थोड़ा सा छिलका अलग कर देंगे, अलग करके इसको निकाल देंगे। और मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो please like share and comments कीजिए। आप घर में भी ज़रूर बनाइए। तो मैंने इसको छिलका को निकाल के अभी इसको ग्राइंडर जार में डालना है। आपका मिक्सिंग का कैपेसिटी 800 वाट से ज़्यादा है तभी आप बना पाएंगे। कम वाट का मिक्सी में इसमें नहीं होती है, क्योंकि इसको ये हार्ड होती है ना, थोड़ा इसको पीसने में थोड़ा हेवी वेट का ग्राइंडर ज़रूरी है। तो इसको साइड में रख देती हूँ। अभी मैंने 100 ग्राम मिल्क चॉकलेट लिया, आप चाहे तो डार्क चॉकलेट भी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा हॉट मिल्क डाला मेल्ट होने के लिए, क्योंकि इसको हम लोग यूज़ करेंगे मेल्ट होने का बाद ही। तो आप देखिए ग्राइंड करने का बाद ऐसा पाउडर जैसे बन गई हमारा जो नट्स हम लोग रोस्ट करके डाला था, इसको ये सब पहले ऐसा ही बनेंगे। स्लोली थोड़ी देर पाँच मिनट इसको ग्राइंड करना पड़ता है, रुक रुक कर ग्राइंड करना है। उसके बाद मिठास के लिए मैंने थोड़ा सा हनी डाला, मैं शुगर नहीं डालूँगी, शुगर फ्री है। अभी इसको तो और भी एक बार ग्राइंड कर लूँगी। उसका बाद फिर मैं एक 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 टाइम पे मिक्स करते रहूँगी और ग्राइंड करते रहूँगी। अब देखिए अभी मेल्टेड चॉकलेट, मेल्टेड जो चॉकलेट है ना, उसको भी इसका अंदर डालेंगे। चॉकलेट को अभी देखिए मेल्ट करके इसका अंदर डालेंगे तो स्मूथ एक बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएंगे, बिल्कुल Choco Spread जैसे मार्केट से लेते हैं ना उसी टाइप का ही होंगे। इसका बाद मैंने कॉफ़ी को पानी से मिक्स करके एकदम ऐसा करके रखा। आप देखिए ऐसा ही आप यूज़ कीजिए, जैसे कॉफ़ी पाउडर को डायरेक्ट मत यूज़ कीजिए, इसको पानी के साथ थोड़ा मिक्स करके, थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके इसका अंदर डालिए।
तो अभी देखिए करने के बाद कितना अच्छा टेक्सचर आ गई, एकदम बिल्कुल मार्केट जैसा आ गई। आप घर में आसानी से बना सकते हैं और इसको फ्रीज़ में रख के वन वीक तक आप एंजॉय कर सकते हैं। हम लोग ऐसा ब्रेड में लगा के मैं दिखाती हूँ और अब फ्रीज़ में जब रखेंगे ना तो ये और भी टाइट हो जाएंगे, इतना गीलापन नहीं रहेंगे। अब मैं भी दिखाती हूँ, चार घंटा ऐसा फ्रीज़ में रखने के बाद इसका टेक्सचर कैसे आया, आप देखिए ऐसा बिल्कुल बाजार जैसा लग रही है ना। तो आप ज़रूर बनाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you for watching. फिर मिलेंगे, बाय बाय।